कि देखो एक खतरनाक पागल-पागल खाने से भागा हुआ है और इसी तरफ आते हुए देखा गया है तुम्हारा आती जाती गाड़ी को अगाह करना और खुद भी होश्यार रहना समझे जी साब चलो अरे यार चोड डमर्स समगलर आतंक वाधित तक ठीक था अब शाला आजकल पागलो लिए दाकवन्दिक करनी पड़ रही है हुँ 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 करृट बसमारा फुँ है य tow इक दो आए को दोड़ से बुल खोड़ा झाल प्राइब था उल पुल उर उर साफ ऊजडा sm ए dari ऑक दो परहई हैं लो गुल झाल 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 क्या हुआ? मेडम, एक खतरनाक पागल पागल खाने से भाग गया है रास्ते में होश्यारी से जाईएगा ओके, थैंक यू अर्सों से मैनेजर बंकर इसकी खुलामी कर रहू हूँ मैं सिर्फ इसी उमीद पर कि ये कभी तो मुझे पर महरबान होगी लेकिन हज तक इसने मुझे उस नजर से देखा ही नहीं करोडों की जाईदाद ना कोई आगे ना कोई पीछे कल कोई अंजान आदमी इसका जीवन साथी बंकर करोणों की तौलत, चाइदाद और बिसनस का वारिस बन जाएगा और मैं मैनेजर का मैनेजरी रह जाऊँगा ये मैं बरदाश नहीं कर सकता मनीश, की क्या के तुमने अभी तो सिर्फ तस्वीर पर गोली चलाएए मिस सपना जी अब तो तुम्हारी पारी है गुटबाई मिस सपना, गुटबाई नमस्कार मालकिन, अंदर मैनेजर साब आपका कब से इंतजार कर रहे हैं अच्छा नमस्ते सपना जी नमस्ते, मनिश इतनी रात कया और तुम इस वक्त यहां सपना जी, आपकी अमानत आप तक पहुंचा है बगेर मुझे नीन कैसे आ सकती है यह, यह पिस्तोल किसली है? सपना जी, दौलत जितनी बढ़ जाती है, तुश्मन भी उतनी बढ़ जाती है धर्जरू, मगर मुझे पिस्तोल के जरुरत नहीं, यह तुम ही रख लो अच्छा ठीक है, सपना जी, एक बार गिन तो लीजे, पूरे 10 लाक है मेरी तुम पर जो विश्वास किया है, वो लाखों का नहीं, घरो डंका है ठीक है रामो काका जी पैसे थी जरी में रख देना जी अच्छा रामो काका, चलता हूँ आज कॉफी नहीं पिएंगा नहीं आज दी, थैंक्यू अजगा यजगा उट तो उट मारे गाइची याला कैसे भे है याला कैसे भेटू पे यह वाफा, मैं तुझे माडानूगा, माडान मैं तुझे! मदू, मदू! मुझसे दूर भाग रहे हैं तू, किदर भागेगी तू? पहले भी भाग गएती तू, अब मैं तुझे भाग यो निदूगा पेच, लगता है यह वह यह पागल है मैं तुझे माडा लूँगा, माडा लूँगा मैं तू, पेच तुम मुझे मारना क्यों चाहते हो? दोखा दिया है तूने, तू भाग गई थी लेकिन अब तुम्हे आगे हो ना, तुम्हारे पास? मेरे पास? हाँ सच, नहीं तू छूड़ मोल रही है, फिर बुद्धू बना रही मुझे तू मैं तुम्हें बुद्धू कैसे बना सकते हूँ? तुम तो कितने समझदार हो, कितने बुद्धिमान हो, कितने होश्यार हो और कितने अच्छे हो सच? हाँ फिर तू मुझे छोड़कर क्यों चले गई थी? मजबूरी थी हालाद के मारे हालाद के मारे? मैं मार डालूँगा हालाद को, हालाद को मैं दालूँगा नहीं, तुम तो कितने अच्छे हो और अच्छे लोग किसी को नहीं मारते अच्छा? तु फिर मैं किसी को नहीं मारूँगा, लेकिन तु मुझे छोड़ कर मन जाना, हाँ? तू नहीं थी, ना, सब लोग मुझे मारते थे, ट्यारते थे, भागल कहते थे अच्छा? मुझे कोई भी खाने को नहीं देता था, पीने को भी नहीं देता अब मैं आ गई न, सब ठीक हो जाएगा मैं तुमरे लिए पाने लेकर आती हूँ, तुम यहां बेठो, यहां बेठो, मैं अभी आई, ठीक है मदू आ गई, मदू आ गई पानी, हम अभी लें पानी, पीलो कुम पीला, हो ट्लीज़! धडिन दूट ऐलो, पलिस्टिशन? थाल, पला दो. आंधे एला दो! आंधे एला दो! जाल, जाल, एला! खाल, आवाई आवा, आवाई! कि येस किने हेल्प यू आप कि मैं मैं इस इलाके के आई जी हूँ सोरी कान परमा क्या आप इने पुलिस्टेशन फोन किया था जी हाँ वो पागल उस कमरे में है जाओ जागर उसे लिए उस कमरे में और संभाल के बहुत खदरना के वो आई जी साब आप मुझे इतनी हरणी से क्यों देख रहे है शायद आप यही सोच रहे है न एक अकेली लड़की ने इसे खतरनाक पागल को कैसे बस में कर लिया आई जी साब मैं दिमा के डॉक्टर हूँ एक साइकाटेस्ट हूँ किसी भी पागल को अपने बस में कर लेना मैं अच्छी तरह जानती हूँ हख तरह तरह जे पिर सेच उड़कों होती ही पैसी तरह चेंडर कि Indrona कि अच्छीए मैं दॉपणरें विज्सी है म अलाव ठाच बहुँ है, मन, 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 मन! मन, मन! 듣 कि र cabeza बहुता! बढ़ ठाया, मन, मन! मन, मन! मन! जयराम जी किया है हमारे काम में जान का जोखिम भी है और मौत का खत्रा भी मगर याद रहे हमारा नाम तुम्हारी जबान पे कभी नहीं आए और काम भी हो जाए वक्त से डर नहीं तो मल अरे का बात करतो बाबू तो हाँ नाम आमनी जबान पर तो कहा जोनो जबान पे आएगा ना उन जबान के साथ साथ उन नाम भी इस दुनिया से मिटाई देंगे हाँ हलो मैं आई जी वर्मा बोल रहा हूं सपना जी से बात कर सकता हूं हां जी बोली है मैं सपना ही बात कर रही हूं सपना जी मुझे आपसे बहुत ही खास बात करनी है अगर आप हमारे घर हैं तो बड़ी महर्मानी होगी आपके घर जी देखिए अगर आपको कोई अतराज नहों तो आपका आना बहुत ज़रूरी है ठीक है मैं आती हूं अपना पता बता देजी वो आएगी नहीं आएगी वो आगी मोदू अजया हम नई? हुआ सबना? वई सर, हभ आयू? बेरी वए, चक्ड यू मै तुम्हार इंट जार करता च्यू हुआ माइक यह यह मेरी तस्वीर है जिस तरह इन तस्वीरों को देखकर तुम धुका खा गई उसी तरह करन भी तुम्हें देखकर धुका खा गया कि तुम मधू हो मधू हां मधू जैसे वह खोच चुका है लेकिन भूल नहीं पाया उसमें और तुम्हें फर्क है तो सिर्फ नीली आंखें नीली आंखें यह देखो कि तस्वीर है मधू की है हां उस पथर दिल लड़की मधू की है जिसने करन के साथ एक हंस्ती खेलती सपनों की दुनिया का आएना बनाया और फिर उस आएने पर एक ऐसा पत्थर मारा कि तूटकर बिखर गई मेरे बेटे की जिंदगी आपका बेटा हां करन मेरा बेटा है आओ अाइगी, नहीं आइगी, ओआइगी. आपने इस घर में क्यूँ रखा है। क्योंकि जब से उसने तुम्हें देखा है। तुमें काफी परिवर्तन आुचुका है। वह तुम्हें मध्यू समझता है। लेकिन, लेकिन मध्यू कहा है? तो उलत के लालच में किसी और का हाथ थामकर विदेश चले गई करन ये सद्मा बरदाश नहीं कर पाया और मदू के गम में पागल हो गया मेरे बेटे की जिन्देगी में एक नई सुभा तुम ही ला सकती हो जी, मैं, मैं कुछ समझी नहीं अगर कुछ समय के लिए तुम मधू बन जाओ तो शायद करन की दिमागी हालत ठीक हो सकती है मैं? मधू? I'm very sorry, sir. ये नाममकिन है, sorry मैं हाथ जोड़कर बिंती करताओ तुमसे तुम तो एक दिमाग की डॉक्टर हो क्या मेरे बेटे को दिमाग कमरी समझ कर उसका इलाज नहीं कर सकती? मैं छोली पहला कर अपने बेटे की भीक मांगता हूँ मुझे नाउमीद मत करना प्लीज आजी साब, ऐसा मत कीजिए मुझे सोचने का थोड़ा सबक दीजिए देखे, मैं रात रात भर अपने बेटे को जागता तडबता नहीं देख सकता इस बेबस लाचार बाप पर रहम खाये, प्लीज अल्टरल देखे, मैं आपके जवाब का इंतिजार करूँगा सर, आप ये पताए अब मुझे क्या करना चाहिए एक तीर से दो शिकार अभी आया हाँ तो सपना, तुम पूछ रही थे कि उस पागल के इलाज के लिए तुम्हे क्या करना चाहिए जी सर सपना पागलपन का ये केस तो एक चैलेंज है तुम्हारे लिए डूइट मगर सार बात है कि मुझे करन के दिमाग का इलाज डॉक्टर सपना बन कर नहीं बलके उसके महभूबा मदू बन कर करना पड़ेगा मरीज को सही हालत में लाना डॉक्टर का सबसे बड़ा करतावे है चाहे उसके लिए उसे कुछ भी करना पड़े सर क्या आपको विश्वास है कि मैं उसे ठीक कर सकूंगी बिटी जितना विश्वास मुझे इस जहरीली गैस पर है उससे हजार गुना ज्यादा विश्वास मुझे तुम पर है कि तुम करन को पागलपन की दुनिया से बाहर निकाल लाओगी क्योंकि तुम उसकी महभूबा मदू की हम शक लो सर मैं आपकी बात कैसे टाल सकती हूं मेरी जबाने आपको सर कहा है मगर दिल नहीं हमेशा आपका पिता माना है I'll do it sir I wish you all the best Madhu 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 याद यह बिचली उस राच जो तुफान आया था तु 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 याद नहीं Madhu Madhu तु तु चले भी तु सब चला गया तु तु आएगी न Madhu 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 कर दो कर दो कर दो अगचन अधी रात है चाहत की लधुरी बात है तूरी इस तखार मुझे को दी सदा ने आ गई अधी रात है अधी रात है चाहत की अधुरी बात है तूरी इस तखार मुझे को दी सदा अधी रात है अधी रात है अधी रात है अधी रात जो आज है तो कल नहीं लम्हा ये प्यार का किसको पता के कब कहा होना पर जुदा लग जा क्यूंगले ये पर ना धले मैं आ गए मैं आ गए साधिया ओपिया कैसे दिलाओं में यकी कुझ को जरा बता तेरी में सिर्फ तेरी तुझको नहीं पता गुमिया छोड़िकी रसमे तोड़िकी मैं आ गए मैं आ गए साधिया ओपिया अधा चांद आधी रात है चाहत की अधुरी बात है तुने इस सदा मुझको अधी सदा में आ गए, में आ गए साधिया ओपिया सपना, तुमने मेरी बेबसी लाचारी पर ऐसानों का ऐसा खर्स लात दिया है कि मैं इस जनम तो क्या साध जनमों तक नहीं चुका पाऊंगा बरसों बाद मेरे बेटे को चैन की नीद आई उसके आखों से मधो का इंतिजार खत्म हुआ और मुझे शंती मिली ये लो ये क्या है ये करंग की वो डायरी है जिसमें मधों के साथ गुद्रावा एक एक पल लिखा हुआ है इसे पढ़कर शायद तुम्हें इन दोनों की मुलाकात और उनकी गुद्रेवी जिंदगी के बारे में काफी मालूमात हो सकती है आई जी साब मैंने फैसला कर लिया आपको आपका वही करन लोटाओंगी जो आप खोचुकी है मधु, सारी दुनिया की बहार एक तरफ और तुम्हारा प्यार एक तरफ, जब तुम मेरे पास होती हो, तो लगता है कि सारी दुनिया की बाहरे मेरे पास है, अच्छा मदूद तुम कार बहुत तेज चलाती हो, तुम्हें स्पीड में चलाना पसंद है न, कल हम जब ड्राइपर जाएंगे, कार मैं चलाऊंगा, और फिर तुम्हें दिखाऊंगा कि तेज चलाना क्या होता है करन, करन प्लिस सुना, वहाँ गाड़ी है, हम लोग दूसरे जगह चलते हैं, गोमी के लिए चलाना प्लीस चलो चलो जखाँ वह वह जगद, यह जिल करन, करन यह क्या करें यह तुम्हें करन, करन प्लीस करन, करन, करन प्लीस कर दोंद दो गओ लुद झाल झाल कर जुद पर पर ऋ लुद पर लुद कर देंग लुद कर देंगा फुडि़ जाओ लुठिप पुठिण पुठिट्षाइब लुठिफट्टॠपी फुठिफ़ इग मैप लुठिपश्टॡबर को लुभ्रिफब लुठिप। बारिफ़ पुबर को लुठिफ। लुठिप लुठिफ लुठिपव । कभी ठीक नहीं हो सकता, कभी ठीक नहीं हो सकता तु तेरी जगा बस इस चार दिबारी के बीच कैद है मैंने भूल की जो तुझे इंसानों के बीच भेजा आई-जी साब, ये आप क्या कर रहे हैं? इस ही लाएक है ये पागल इसे पागलों की तरह जंजीरों में जगड़ देना चाहिए अब ये पागल कभी नार्मल नहीं हो सकता मधू मधू आईजी साथ, ये तो अपना दिमागी संतुलन खोच चुका है इसके किसी भी गलिती को नजर अंदास किया जा सकता है पर आप तुम नार्मल होते हुए भी अब नार्मल की तरह बेहेव कर रहे हैं देखे, इस वक्त इसे मार और नफरत की नहीं बलकि प्यार और सहारी की जरुरत है मैं अपने बेटे के लिए तुम्हारी जिंदगी दावपर नहीं लगा सकता सबना अगर आज तुम्हे कुछ हो जाता, तुम्हें जिंदगी भर अपने आपको माफ नहीं कर पाता I don't think ये कभी नार्मल हो पाएगा ये दूसरों के लिए खत्रा बने इसे अच्छा है इसे इसके हाल पर और मुझे मेरी तखदीर पर छोड़ दो आई जी साब, आप करन को बस मेरी भरोसा पर छोड़ दीजी अब इसे नार्मल स्टेज पर लाना मेरा मकसद बन चुका है और मैं एक घर के रहोंगी खिमत मत हारी, खिमत से लगने वाले तकदीर से जीट जाते है I'm sorry Karan मुझे मारना ने, मुझे मारना ने कोई नहीं मारेगा तुम्हे ठीक है? चलो, आप यी दवा खालो यी दवा खाने से अच्छी तरह नीद आजाएगी मैं हूँ ना? पानी पिलो, पानी पिलो दर्सकूर, दर्सकूर पास पास आणीा कि ओHI नहीं घर वास कारें इस्यगा वपच्छू आट्ड कुछ याद आया, तो मुझे एक बार यहां गुमाने लाए थे और मुझे इस खंडर से जुड़ी हुई बहुत पुरानी कहानी सुनाया करते थे और अक्सरम लोग यहां आयाय करते थे हां, इस खंडर की दिवारों पे तुम्री मेरी तस्वीरें भी बनाई थी कि हां कई चरान? करान? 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 करें, जब तो मेरी ये तस्विर बना रहे थी, तो कितनी जोर से बारिश और तुफान आया था, ख्यात करो न? करें आया थारिया थाल चंचल हमों से खुश्ब मुहाबत की क्या कह रही है ये सुलो सरम हे हका ये लाए ये लो हका ये लाए ये लो हका ये लाए ये लो हका ये लो चंचल हमों से खुश्ब मुहाबत की क्या कह रही है ये सुलो सरम हे हका ये लाए ये लो हका ये लाए ये लो हका ये लो हका ये लो हका ये लो चंचल हमों से खवड्य मुहाबत के लुश्र तो दो को रहनाताओ हमों से खवड़त उते बीता हुआ पर, गुजरा हुआ पर, आया है लेके मौसम खुशी का तुमसे ही मिलके मैंने तो सीखा, क्या फल्सफा है इस जिन्दरी का तुमने कहा था अच्छ से किसी दिन, मुझको हमेशा चाहोगे आएगी चाहे कोई ख्यामत वारे वफा न भुलाओगे पलके जुको ना, नजरे चुना ना, कहिना है जो पच्छ वो कह दो सरम है, हाका इला इलो, हाका इला इलो हाका इला इलो, हाका इला इलो हाका इलो, हाका इलो हाका इलो, हाका इलो आएख कियरका इलो, हाका इलो सद्यूरानी अपनी कहानी सूरज है तू मैं तेरी किरन रहना है पलकों के आशियां में धरकन में तेरी जीना है आये कोई भी तुमान आये हमको जुदा नहीं होना है बाहों में आ जाओ मुझ में साब जाओ मेरे सिवा कुछ ना देखो सरम है हका यल्ला ये लो हका यल्ला ये लो चल चल हावा से खुश्बू मुहबत की क्या कह रही है ये सुलो सरम है हका यल्ला ये लो हका यल्ला ये लो हका यल्ला ये लो हुआ हुआ है ये क्या बतमीजी है माफ कीजिएगा सपना जी शिकार पर आया था आप लोगं को यू अचानक जंगल में देखकर मैं सोचा के मिल लू खेर चुड़ा सपना जी आप इसी का अलाज कर रही है ना हाँ मनिश यह करत जानता हो सपना जी वही आई जी का बेटा ना सपना जी पुलीस वाले से दोस्ती भी अच्छी नहीं होती है और दोश्मनी भी बहतर है आप इससे दूर रहे क्योंकि यह पुलीस वाले का बेटा भी है और साथ-साथ पागल भी मनिश पागल पर में आपके साथ कुछ भी कर सकता है मनिश, stop it तुमने मुझे पागल बोला तुमने मुझे पागल बोला तुमने मुझे पागल बोला पागल बोला मुझे करें आप जब उन्जब आप दूब आब सिंड जब आब आप आप स्ब जड़ आब आप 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 करेंच, छोड़ दूँ! मनीश, नहाँ! आज तुमने जो किया है, बहुत बुरा किया है, मनीश? किसब मैं बरतश नहीं करूगी? मैरम, इस वक्त आप गुस्से में हैं, इसलिए अपने और पराय में फर्क नहीं समझ पा रही है और आप भूल रही है, कि उसके ऊपर किसी ने गोली भी चलाई थी, तो शायद आपको भी लग सकती थी? कुली किसने चलाई, क्यों चलाई, ये बात के बात है, मगर तुमने मेरे रोपने के बहुजूद भी करना हो? ठीक है, इस बार में तुम्हें माफ करती हूँ, फिर कभी ऐसा नहीं होना चाहिए, मनीश येस माड़म करन, तुम्हें मालूम है न, कि हम लोग कहां जा रहे हैं? नहीं नहीं, मैं बताओ तुमने डाइरी में लिखा था, कि तुम्हें एक जगा एक खास तौफा देने वाले थे, वहां जा रहे हैं यही वो जगा न, करन? करन, वो देखो, पानी का टैंक याद करो, यहां तुम मुझे क्या देने वाले थे? करन, याद करो, कुछ याद आया? याद करो, करे, याद करो करो कुछ याद है, करे? याद करा करे, करें वाद करें वाद हुआ सब कुछ मुझे याद आ गया जई जो जो पुझे जोसा इचान जो जा शाणिट आताई याद आगया आपकोन शोब शोब अधै सब कुछ मुझे याद आगया करें इस घॉद आ है मदूब यही अमूठी में तुम्हें देने वाला था पर यह यहां क्यों छुपा के रखे थी लोगों का कहना है कि यहां मननत मांगने से पूरी होती है इसे यहां रखकर तुम्हारी मननत मांगे थी लगता है हो गया मेरे यार दिल से जुड़ी दिल की कड़ी हल चल हल चल हर घड़ी लगता है कुछ हो गया मेरे यार चल चल ओखे चार कर दिल में विठा के प्यार खर अब नहीं होता मुझसे इंतिजाँ लड़नी, हलै लड़नी, हाली लड़नी, हमत्ली लड़नी हलका हलका दर्द है दर्द में भी आराम है हलका हलका दर्द है दर्द में भी आराम है जाने मन के है चान ले इश्क इसी का नाम है सुन ले सुन ले मन चली दिल में मची है खल बली तूने किया है कितना बेकरा ललाई लाई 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 चल चल आखी चाल कर, दिल में बिठा की प्यार कर, अब नहीं होता मुझसे इंतिजाR तेरे मेरे प्यार का आया है मौसम नया तेरी मेरी प्यार का आया है मासम नया तेरी सुल्खें जो खुली सहरा में गुल खिल गया फागुनवाली तूप दिल बरता क्या रूप जी करता है देखो बारबाँ तिल से चुड़ी दिल की कड़ी हल चल हल चल हर घड़ी लगता है कुछ हो गया मेरे या ललई लई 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 चल चल ऑखी चार कर दिल में भी ठाके प्यार पर अब नहीं होता मुझसे इंतिजार लई-पाप। लई-पार लई-पार ोव मुख्यमंत्र जी आपके इंतिजार करें एक्स्क्यूमें सर आपने जो उसके नॉर्डर देता हुए ठीक है गुद मॉनिंग सर गुद मानिंग मुकेश अगरवाल मर्डर केस का क्या हुआ सर हम मंजिल के काफी खरीब पहुंच चुके हैं मुकेश अगरवाल ने 28 जनवरी की सुभे मुझसे मिलने का अपाइंटमेंट लिया था पर 27 जनवरी की रात को उसका खुन हो गया है वो एक बहुत ही होनहार सी बी आई ऑफिसर था हो सकता कि वो कोई मुझे खास बात बताना चाहता हो जिसकी वज़े से उसका खुन कर दिया गया हो इसलिए उसके खुनी को जल्द से जल्द पकड़ना बहुत जरूरी है जी सर मैं कोशिश करूगा कि बहुत जल्द ही उसका खुनी आपके सामने हो करन कैसा है अच्छा है सर आपको तो मालूमी है कि कल उसकी सगाई है लेडिजन जेंटलमन आज की ये पार्टी दोहरी खुशी की पार्टी है पहली खुशी करन के ठीक होने की है जिसका सारा स्रे मधू को जाता है मधू ने दिन रात एक करके करन को एक नई जिन्दगी दी है और इससे भी बड़ी खुशी आप लोगों को ये सुनकर होगी कि आज मैं इन दोनों की सगाई करने जा रहा हूँ मैं ये हर्गेज नहीं होनी दूँगा इस खुशी को मैं मातम में बदल दूँगा करन के सागाईच अरे मुझी खुद ने मालूम ये तो डैडी ने अचानक मभारको करन भई मुबारको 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 बेटी मुबारको तैक्यू माग का इलाज किया और दिल को बिमार कर दिया एक तीर से दो दो शिकार रहा है समझ के ना क्या करना है जाओ तो सबस्क्राइब थे खरी जाओ थेक्यू करन ये देना करन ये करो पहले करन मेरे बात तो सुन करन मैं तुम एक कहा कहा डूंड रहा हुँ भई सगाई की रसम पूरी करो चलो चलो कमान करन एक सिकेंड पूर रसम प्लीज क्या हुआ मुझे तुमसे कुछ कहना है कहो यहा नहीं बाहर चलते हैं चलो क्या बात कर रही है इतने सारे महमान है पार्टी हमार ले दी गई है प्लीज चलो क्या बात है चलो न अरे यहां इस जील किरारे मुझे कहां ले आई हो तुम याद है तुम्हे हम लोग एक बार फेले यहां आँ चुके हैं यहां उस वक्त इस जील को देखकर में डर गए थी मेरे लिए यहां एक बल भी रहना मुश्किल हो गया था तर गई थी मुश्किल हो गई मैं मैं को समझा नहीं यहीं समझाने के लिए मैं तुम्हें यहां लाई हूँ इससे पहले क्या हमारी सगाई हो मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहती हूँ करन करन, मैं तुम्हारी मधु नहीं हूँ, सपना हूँ सपना? हाँ, सपना करन, करन, प्लीस पिलीब, मैं तुमसे कुछ चुपाने नहीं चाहती हूँ तुमारी इलाज के लिए मैंने मधु होने का नाठा किया था इलाज करते करते, मैं तुमसे प्यार करने लगी क्या यह जानकर भी, तुम उचे अपना होगी तुम जू भी हो, जैसी भी हो, मेरी हो मैं तु बस अब इतना जानता हूँ, कि तुम्हारे बिना मैं जीन नहीं पाँगा इतना बड़ा फाइजला करने से पेले, मेरे बारे में जान दो लो करन, मेरे दिल पे बहुत बड़ा बोश है उसे तुम्हें पता है भी न, मैं तुम्हारे साथ जिंदी की खिराबर ने चल सकते बोश? कैसा बोश? करन, मुझसे, मुझसे खुन हुआ है हाँ, खुन, करन, आज से जो मेने पहले मैं पुना से वापस आ रही थी और यही छिल के पास मेरे गाड़ी का इंजिन गरम हो गया था और मैंने क्या कि मैं पानी लेरी यह चिल के पास आई थी जब मैं पानी बर रही थी, मेरे पीरचे से किसी ने आकर मुझ पर हमला किया और मैं आकर मैं पास आई दो मानी यही थी पर दिख प्रसीजीवा, पर दो ना हम पर के लिए और शागरवाल की लोनी झील में निर्मम हत्या, हत्यार्य लापता, कर रात केसी अग्याद हत्यार्य ने CBA Officer Mukesh Agarwal की लोनी जील में हत्या करती पुलिस अभी तक हत्यारे का कोई सुराग नहीं लगा पा रही जब मैंने अकबार में पड़ा कि उसी जील में CBA Officer Mukesh Agarwal की लाश मिली है तब मुझे पता चला मेरे हाथों मरने वाला CBA का एक बहुत बड़ा Officer था यह जानकर मैं इतना डर गई कि मेरे समझ में ने आया कि मैं क्या करूं क्या नहीं किसी को बताओं या नहीं और आगर मैं खामोश होकर रह रही पर पर मैं तुमसे कुछ ने चुपाना चाहती करण मेरे इन हाथों से CBA Officer का खून हुआ है मैं खूनी हूँ करण हो सके तो मुझे माफ कर देना तुमारे एक बाली जुर्म की वज़े से मैं तुम्हें गिरिफतार करता हूँ मैं CBA Officer करण सकते नहूँ वेल डान करण, वेल डान सपना जी, आपने अपना जुर्म कुबूल करके हमारी बहुत बड़ी problem solve कर दी 27 जनवरी को इसी जील में मुकेश अगरवाल की लाश मिली थी और उसी दिन इसी जील के किनारे आपके पाउं की साथ नंबर की सैंडल और थोड़ी सी दूरी पर आपकी गाड़ी मिली पर आपको गिरिफतार करने के लिए हमारे पास सबूत काफी नहीं थे इसलिए हमने आपके आसपास जाल बिचाया क्योंकि आप दिमाग की डॉक्टर थी हमने करन को पागल बनाकर आपके पास बिचा फिर करन का नकली बाब बनकर मैंने आपको उसकी इलाज के लिए मजबूर किया आपकी अलग-अलग समय पर खीची गई तस्वीरों की आखों का रंग बदल कर हमने मधू नाम की आपकी एक हम शकल बनाई जो कभी थी यह नहीं फिर करन का काम था कि आपके दिल में उतर कर हकिकत तक पहुंचे इसलिए हमने नकली डायरी आपकी अंगुठी और सगाई कनाट रखिया जिसमें आप फस गई आव यू आर अंडर रेस्स सपना वेल डन मा बॉय पंग्राचुलेशन्स मुझे गलत मसे बचा सपना मैने जो कुछ भी किया वो मेरी ड्यूटी थी लेकिन यह भी सच्छे कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ क्या गफसर को अपना फर्ज निभाते हुए मुझे इंसे प्यार नहीं हो सकता धोके को प्यार का नाम मत दो करन मुझे अपनी गिरफदारी को कोई अफसूस नहीं अफसूस है तो सिर्फ तुमारे फरेब का मैंने प्यार किया और तुमने दोगा कारवाई शुरू की जाए Your Honor 27 जनवरी की शाम लोनी जील पर मुकेश अगरवाल का खून एक बहुत बड़ी साजिश के तहत हुआ Your Honor, मुकेश अगरवाल को इंटरपोल से खास ख़बर मिली थी कि 15 अगस्त के दिन हमारे देश में बहुत बड़ा हास्सा होने वाला है 28 जनवरी यानि की अगले दिन मुकेश अगरवाल का अपाइंटमेंट मुक्हमंतरी जी के साथ था हो सकता है कि इसके बारे में और भी कुछ बाते हैं वो मुक्हमंतरी जी को बताना चाहते हो पर मुक्हमंतरी जी के पास पहुचने से पहले ही इस भोली भाली मासूम सी दिखने वाली सपना मातुर ने मुकेश अगरवाल को पानी में डुबो डुबो को माट डाला योरानर यही नहीं योरानर इसने सबूत को बखुबी छिपाने की कोशिश भी की पर CPI officer करन सकते न और IG सूरकांत बर्मा के मेनत और सूजबूज ने इसे ढूड निकाला और इसे मजबूरन अपना अपराद इनके सामने कबूल करना पड़ा मेरी अदालत से गुजारिश है कि ऐसी खूनी देश द्रोही को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए मिस्ट अपना माथूर आप अपनी सफाइव में कुछ कहना चाहेंगी नहीं अगर आप चाहें तो यह अदालत आपको वकील मुईया करवा सकती मुझे उसकी कोई जरुरत नहीं जच साहब पर मिस्ट अपना माथूर तुम्हे आज अदालत को यह बताने ही होगा कि सीविया याफीसर मुकेश अगरवाल की मौत की साज़िश में तुम्हारे अलामा और कौन-कौन सामिल थे देखो मिस्ट अपना माथूर अगर तुमने उन लोगों के नाम अदालत को बता दिये जो इस साज़िश में शामिल थे तो अदालत तुम्हारे साथ हमदर्दी कर सकती है तुम्हारी सजा कम भी हो सकती है मुझे किसी हमदर्दी के कोई जरुरत नहीं मैं सजा भुगतने को तैयार हूँ इंसान को अपने के एक सजा भुगतने पड़ते है चाहे उसके हातों जुर्म हो जाए क्या छुड़ी से भूल जर्ज साहब मेरी इन हातों से खुन हुआ है मुकेश अगरवाल के मौत का कारण मैं हूँ मुझे सजा देजे जर्सा मुझे सजा देजे प्लीज इस मुकदमे का फैसला अदालत कल सुनाएगी सर एटीज सीम साब का है काडन में रिवॉल्वर अकले अकले ठीक है जर गारी पाक करा दो ओक सर सर करन सब आए आव आव बिटा करन आव आव अरे अरे यह क्या कर रहे हो पिटा आप तुम बड़े हो गए हो बड़े ओहदे पर हो अब यह सब अच्छा नहीं लगता गुरू के साथ साथ मैंने आपको पिटा भी माना है बाबा मेरा यह अधिकार मुझसे मची नहीं है कि मैंने जो चाहा तुमने वो बन के दिखाया बस आपकी दे हुई शिक्षा पर चलने की कोशिश कर रहा हूं बाबा मुझे तुम पर गर्व है सपना को गिरफतार करके तुमने यह साबित कर दिया कि फर्स प्यार से कितना बड़ा होता है उसी केस की राय आपसे लेने आया था बाबा सपना की गिरफतारी के बाद भी मुझेश अगरवाल की हत्या की गुथी सुल्जी नहीं सपना के मताबिक उसने उसे चूरा मारा था पर पोस्ट मॉटिंग में रिपोर्ट कहती है कि उसकी मौत हुई गला घोटने से अब एक आदमी की मौत दो तरीके से तो नहीं हो सकती बाबा अधालत में सपना ने अपना गुना कबूल किया है और अगर उसका बयान सच है तो पोस्ट मॉटिंग की रिपोर्ट जूटी हो जाती है सपना का कहना है कि मुकेश अगरवाल ने पहले उस पे जान लेवा हमला किया और उस राज से पहले उसे वो जानती तक नहीं थी तो फिर वो जान लेवा हमला क्यों करेगा बाबा यह ऐसे कुछ सवाल है जो उस केस को उलज़ा रहे है अगर पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट सच है तो सपना कादिल नहीं हो सकती और अगर हम यह मानते हैं कि सपना जूट बोल रही है उसकी वज़े क्या है असली कादिल तक पहुंचने के लिए जानना बहुत जरूरी है बाबा कौन सचा कौन जूटा सर, मैं इस केज को रियोपन करना चाहता हूं लगता है तुम जजबाती हो रहे हो देखो, फर्ज और प्यार के बीच एक बारीक सी दीवार होती है जिससे कभी नजर अंदाज नहीं करना चाहिए आप मुझे गलत समझ रहे हैं सर मेरा फर्ज मेरे प्यार से कितना उचा है इसका सबूत मैं सपना को हदकड़ी पहना के दे चुका फिर भी मुझे शक है सर सपना की खामोशी में कोई ने कोई राज जरूट छुपा हूआ है अगर तुम्हें जरा भी शक है ना तो जस्ट गोएड पुलिस का अगर काम है गुनेहगारों को पकड़ना तो बेगुनाओं को बचाना भी हमारा करता भी है थांक यू फिर इंकरजमेंट सेर और सॉरी पर कभी सुद्स नो प्रावल मैं टॉल गुद नाइट गुद नाइट और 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 मुल्सिमा सपना मातुर के बयान से ये थाबित हो चुका है इसी बियाई आफिसर मुकेश अगरवाल का खून सपना मातुर नहीं किया है लिहाजा अदालत मुल्सिमा सपना मातुर को खूनी करार देते हुए ताजी राते हिंद दफ़ा 302 के तहट धैरिये जाज साब जाज साब कोई अगर इकबाली जुरुम करे तो ये जरूरी नहीं कि वो वाकई मुझरिम है उसक्ता वो किसी दवाओं में जिसने सपना से ऑफिसर मुकेश अगरवाल का खून कबूल करवाया था माइटिफिकेशन जाजब ऑफिसर मुकेश अगरवाल के पोस्ट मौटम रिपोर्ट को बारीकी से जार्च करने के बाद उनके जिसम पर लगे हुए जख्मों की निशान ये साबित करते हैं कि मरने से पहले कातिल और उनके बीच में एक बहुत जबरदस्ट जड़ब हुई होगी मगर मुल्जिमा सपना माथो और ऑफिसर मुकेश अगरवाल की ताकत में जमीन आस्मान का फर्क है मुकेश अगरवाल बहुत ही भारी भरकम शरीर के इंसान थे जिनकी उचाई तक्रेवन छे फुट थी तो क्या ऐसी नाजुक लड़की उनके साथ जोर आजमाईश कर सकती है ऐसे इंसान का पानी में गला धबोच कर क्या वो मार सकती है इंपॉसिबल जल्साब ना मुम्किन है यह आखिर आप साबित क्या करना चाहते हैं जल्साब मैं यह साबित करना चाहता हूं कि मुकेश अगरवाल के कतल के पीछे एक बहुत गहरी साज़िश है और सपना मातुर साज़िश के जाल में किसी बेवस पंची की तरह असकई है सपना मातुर तो वो साज़िश का चोटा ऐसा धागा है कुथी कहीं और उल्जी है जल्साब कहीं और इसलिए मेरी आप से गुजारिश है जल्साब कि मुझे तस एक दिन का टाइम दिया जाए ताकि मैं असली कातिल को कानून के सामने ला सको जल्साब मैं आपसे कितनी बार का हूँ कि खुन मेंने किया है मैं आपसे हाठ चोड़कर बिंदी करती हूँ इसके उसको यही खादम केजिए मुझे नहीं चाहिए किसी की दया और हम दर्दी मेरी सिदिगे पर हैसन करने कि कि किसी को कोई जरूरत नहीं कोई जरूरत नहीं मैं गुनेगार हूँ मुझे सजा देजिए पीस मुझे सजा देजिए मुझे सजा देजिए मुझे सजा देजिए कि यूर अनर अभिसर करन सक्सेना अदालत का कीमती वक्त खा मखा जाया कर रहे हैं जब सपना माथुर अपना गुनाह अदालत के सामने कबूल कर चुकी है तो बात यहीं खतम हो जानी चाहिए मेरी अदालत से गुजारिश है कि ने कड़ी से कड़ी सजा दी जाए आप बेनेफिट और डाउट के पेस पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि दस बारा दिन की महलत दी जाए ताकि असली कातल तक पहुंच सके प्लीज सर यह अदालत आफिसर करन सक्सेना को दस दिनों की महलत देती है तब तक सपना मातुर को पुलीस कस्टेडी में हिफाज़त के साथ रखा जाए इस मुकदमे की कारवाई दस दिनों के बाद होगी सपना अदालत में तुमने अपने आपको दोशी मान कर अच्छा नहीं किया कोई जुर्म करके अपने आपको दोशी मान लेता है और किसी को अपनी जुर्म का एहसास तक नहीं होता मेरे दिल पर इस वक्त क्या गुजर रही है शाहिद तुम्हें इसका एसास नहीं सपना मुझे पूरा यखीन है कि वो खुन तुम्हारे हातों नहीं हुआ है मैं दिन रात तुम्हें पेगुना साबित करने की कोशिश में लगा हूँ और तुमने तुमने अदालत में अपना जुरू में इकबाल करके बहुत बड़ी भूल की है हां भूल तो की है मैंने मगर अदालत में अपना कुसूर मान कर नहीं बर्कि तुमसे प्यार करके जिसका ये फल बुकत रही हूँ नहीं सपना, नहीं, मुझे समझे की कोशिश करो सपना देखो मुझे तुम्हाय साथ पूरी तरह हूँ हां दर्दी है, है न सिबी आई ओफिसर, मिस्टर करल फ्लीज, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो छोड़ दो मुझे मेरे हाल पर तुम सिर्फ मुझे सजा देने के लिए मौत को गले लगा रही हो सपना तुम नहीं जानती मैं, मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ तुम किसी से प्यार नहीं कर सकते, किसी से प्यार नहीं कर सकते तुम सर से पाओं तक एक जूटो, एक सफिय जूट चले जाओ यहांसे, चले जाओ मुझे मेरी मजबूरी बेबसी और बतकिसमती की साहरे छोड़कर चले जाओ मुझे तुम्हारे सहरी के कोई ज़रुरत नहीं चले जआउ यहाँ से, प्लीज, चले जआ मुझे गलत समझझे रही है तुम सप्नम, मैं अगर तुम नहीं जाओगे तुम्हें दिवार से अपना सर टकरा-टकरा अपने जान देद सुगी अब नहीं चाहरते हैं रुकी नहीं शक्नम ठीक है, इस वब तुम्हे चला जाता हूँ लेकि इतना याद रखना सबना मैं तुम्हें निर्टोज थाबित करके ही रहूँगा तुम्हारी हम्तर्दी, तुम्हारी खुदकर्जी है चले जाओ, मुझे मेरे बेवसी बतकिसमती और अकेलेपन की सहारी छोड़कर चले जाओ तुम्हारा प्यार जोड़ा है, एकरार जोड़ा है, जोड़ा है चले किया, तू ना जाने मुहापत है क्या चले किया तू ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे बता बेवसी तू ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे बता जोड़ा जोड़ा है ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे की हबा बेवफा मेरे दिल को तोड़ने वाले मेरे दिल को तोड़ने वाले मुझे को तनहा छोड़ने वाले बरबाद की मेरी जिन्दगी तू ने दी कैसी सदा जालिमा तू ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे की हबा बेवफा कौन सच्चा कौन जूटा किसने किसका चैन लूटा मेरे साथ या तुझे क्या पता ऐसे करना मुझे से किला तू ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे की खता तू ना जाने मुहापत है क्या मैंने चाहा तुझे की खता बेवफा याप मिस्टर करन मेरे पास सपना की बेगुनाही के पक्के सुबूत है जो मैं आपको देना चाहता हूँ कौन याप यह जानने के लिए आप अकले पुरला कंटेनर यार में पहुच आईए वा में आपके जागा आपके लिए आपके लिए रध आपके लिए बाद वाओ घ्ट आपके बाद हुए भось हुए पार ओभ झार जना है कि बोड़े पार आर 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 प्लेर आर आर उना है पॉल को ने तू है किसने बेजा तुझे यार पॉल बताता हूँ बताता हूँ मैं जो रहा मालिक ने मजे बेजा है कौन मालिक उसकी शकल नहीं देखी कभी वह सिर्फ टेलीफोन पर ही सुपारी देता है आज उसने तुम्हें यहां और सपना को जेल में खलास करने की सुपारी दी थी तुम तो बच गए और वह नहीं बचेंगी सुपारी देखी जसके बचारी तुम्हें खी अया है तुम्हें आज़ आज। सबस्दके बचलए नहीं तुम्हें गिजामें टुम्हें जस्टतर प्रेखी टुम्हें घ्ज़ारे पहां हुए। एज चो बस लेखा ग आपाँ गएखाँ ! बएखाँ, गजहखाँ हँ फईफ कि... कि... आप है look है खुआ खशभ हैS खुआ philosophical पर फड़ा हूँ झाल पाई यजस ए मतऊंपने जस ईहां खूल पर आफरोई हूँ झाल गज़ा हुआ कि आ दो आफ दो तुम्हेल समस्टेक्ट निया तोई जान को बातो है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें र दार सब्सक्राइब रच्वालेगा, बालेगा. गवले, गवले, गवले. बुश्योक में हमें यही कहीं चोक्ता पड़ेगा. करन, करन छोड़ दो मुझे परोसा करो सपना करन प्लीज छोड़ दो मुझे तुपिछ जाओ, जो करना चाहती करो पर मेरी भी बास सुनो सपना तुम मुकेश अगरवाल की कातिल नहीं हो कितने बार का हूँ मैं ही मुकेश अगरवाल की कातिल हो प्लीज सपना मैं तुमसे प्यार करता हूँ, करता था और करता रहूँगा I mean it, I mean it सपना मैंने जो किया था, वो मेरा फर्स था और फर्स कानून के सहरे चलता है मैं मानता हूँ कि कानून कभी-कभी सचाई को नहीं देख पाता जब से तुम्हारी मैंने फाइल रियूपन की है तब से कोई तुम्हारी हो मेरी पीछे मौत बन कर घूम रहा है जिसका सबूत है तुम पर जेल में और मुझ पर कंटेनर यार्ड में जानने में हमला मेरे लिए बस इतना ही काफी है कि तुम बेगुना हो कातिल कोई और है सपना अगर अब भी तुम जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें रोकूंगा नहीं लेकिन इतना समझ लो अगर मैं तुम्हें बेगुना साबित नहीं कर पाया तो मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाऊंगा सपना असली कातिल को पकड़ने में तुम मेरी मदद करूगी Excuse me, fitting room का है He says, sir Thank you तुम लोग उदर जाओ तुम लोग जाओ Sir तुमाम न्यूजपेपर्स और डिपार्टमेंट के सीनियर ओफिसस को जवाब देते-देते मैं ठक गया हूँ में इस तो समझ में नहीं आ रहा है, मैं क्या करूँ मैं आपकी परिशानी समझता हूँ करन को अगर मैंने बेटे की तरह समझा है तो आपने भी कभी उसे बेटे से कम नहीं समझा यही तो दुख है, Sir रिष्टे, विश्वास दोनों को धोका दे गया वो मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि एक लड़की की खातिर करन ऐसा भी कर सकता है मेरी दी हुई शिक्षा आज वर्थ हो गई अगर दो दिन के अंदर करन अरेस्ट नहीं हुआ तो मुझे मजबूरन शूटेट साइट के ओर्ड़स देने पड़ेंगे आप अपना कर्म कीजिए कानून अपनी जगा है जस्बात अपनी जगा सोच सा था कि कोई है जो मरने के बाद मेरी इच्छिता को अगनी देगा लेकिन आज करन ने वो अधिकार कवा दिया झाँ हुआ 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 headache तरी हाँ कोई नहीं तरी हाँ पर भी कोई नहीं जलो करम आखिर कब तक तुम इस तरह मेरे साथ भागते रहोगे कहां तक भागोगे जहां जमीन और आस्मान मिलते हैं वहां तक जहां जमीन और आस्मान मिलते हैं वह मिलन नहीं नजरों का एक धोगा है इसी तरह इस जनम में तुमरा और मेरा मिलन भी एक धोगा है यह खुआ बेकर हैं प्लीज मेरी बात सुनो मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो कर रहे कैसे छोड़ दो सपना क्योंकि तुम्हे इस हाल में लाने वाला और कोई नहीं नहीं हूँ मेरी मन्जल मौत देकर है और मैं उस मौत को जिंदगी में बदने के कजम खा चुकां सपना I love you, Karan I love you I'm helpless Karan और सपना जहां भी दिखे हैं उनने गोली मार दी जाए चारू तरफ नाका बन दी है बस यह समूंदर का रास्ता है जो में लेक तक पहुँचा सकता है क्या भाड़ेगा Karan मत बाता हो सपना हमें कैसे भी अपनी मंचल तक पहुँचना है इन लोगे लगे जो लेट्स को हम दो दीवाने मिले इश्क में दुनिया भूलाए भूलाए हम दो दीवाने मिले इश्क में दुनिया भूलाए भूलाए हम दो दीवाने मिले इश्क में दुनिया भूलाए भूलाए हम दो दीवाने मिले इश्क में दुनिया भूलाए भूलाए गुलिया चलाए चाहिए पहरे लगाए कोई दिल वालों को जुदा न कर पाए हम दो दीवाने मिले इश्क में दुनिया भूलाए भूलाए वालोब भूलाए भूलाए औ्लीया भूलाए दूलाए छिया देष्क भूलाए झाल झाल लम ही हम गए है, धड़कन रुक गई है लम ही हम गए है, धड़कन रुक गई है दिल के रुब रूत दुनिया जुक गई है आन जो हवा को बानी खूलों की खुशबु छुपाए छुपाए गोलिया चलाए चाहे बहरे लगाए कोई दिल वालों को जुदा न कर पाए हम दो दिवाने मिले इश्क में दुनिया बुलाए जूलए एडना खरन lifetime कौशब लून ुदाए कौशबों आन्ल कर भुब हाई है सदाई चाहत के जहां से हाई है सदाई चाहत के जहां से हमको है गुसाए नो हर एक निंतिहों से रेमी जहां भी जाए स्वर्ग वही बस जाए गुलिया चलाए चाहत पहरे लगाए कोई दिल वालों को जुदाना कर पाए हम दो दिवाने मिले इश्क में दुनिया भुलाए भुलाए गुलिया चलाए चाहत पहरे लगाए कोई दिल वालों को जुदाना कर पाए हम दो दिवाने मिले इश्क में दुनिया भुलाए भुलाए हम दु़चा हम दो दोड़ वालों कराए हम दोड़स हम दोड़स यह वाए हां करन, जगा तो यही है, इस जड़ी के आसपास, यहां से मैं, हां करन, लगता ही यही कई, जब में पानी भर रही थी, उसके साथ पानी में घर गए थी, मेरा जैकेट सवालो, मैं यह अंदर जाके देखता हूं, बी कैरफूर करन, आपाणाeremos, मुझले पाणार, जाब आपांस, ज portal गर्मकांस, वा नाचने करना तुम्हारा हाथसा यहां हुआ और नकली पाउं भी यही मिला मुझे तो लगता है कि जिसका यह नकली पाउं है उसका इस हाथसे ज़रूरा कोई न कोई संबध होगा हमें 125 को ढूबना होगा मगर यह सब कैसे कर है इस शहर में नकली अंग बनाने वाली एकी फैक्टरी है यह कोई रेजिस्टेशन नमर लगता है यही नमर हमें वहां तक पहुचाएगा चलो चलो प्रूम बहुट प्रूम प्रूम यही नमर वीफ यह-चो एरूम यह-ई तक इस तो यह-ई तक रूम यह-बना यह-ई रेजिस्टर, इस ही में उसका नाम और रेजिस्टर होगा, नमर के नमर? 712617, 261, 686917, 0422, 71003, 71154, 71211, 71254, 71261, 71261, जोन दिसूसा आओ, मौत के सौधागर, जान डिसूसा, आओ अब आपन सिर्फ जॉन दिसूसा है, सिर्फ जॉन दिसूसा, अब आपन सारा खोड़ा काम छोड़ दिये ला है, God promise थादर जोजब बोलता है, जो सच्चा मन से कनफेशन करेंगा, God उसका सारा गुनाम आप करेंगा लेकर जान, अपने घंदेगा क्या होगा? अब यापन पाप का नहीं, क्रास का बोज उठाएगा सादर जोजब का सामने कनफेशन करके आपन अपना अखा गुना कुबूर करेंगा अखा गुना चलता है सेट येस, ये तुम्हारा ही है, जॉन टुसूजा आप उनका? नहीं, आप उन तो वैसा की यूज़ करता है और तुमनों कौन? इदर कैसे में आया? ये जानने के लिए, के तुम्हारा ये नकली पाउँ जील में क्यूँ और कैसे फस गया था? जील में? पाउँ, हज क्या था? ये क्या बात करता मैं? हमको बसाना मनता है फिसका इस तरह भागना ये तो थाबित कर देता है कि ये कटल में कही न कही जुड़ा है येस फादर, फादर आप थीक बोलता है आप थीक बोलता है फादर पाप इंसान का चैन छिल लेता है कितना ही भागो पंड़ उसका पिछा ने छोड़ता है फादर फादर अपन अपन करफेशर करना मंगता है थैंकियो फादर फादर अपन बहुत गंडा गिरेला आदमी मनिका वास्ते, बहुत पाप के फादर चोरी किया, रॉबरी किया, सुपाली लेके मर्डर किया और हर बार कानुन को दोका देकर भाग निकला पाद पन अपन भागते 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 लाँ फादर अपन फादर जोड़ना नहीं, मैं मर जाओंगा, छोड़ना नहीं अगर तु मरना नहीं चाहता, तो साफसा बता, तुने जॉन टिसूजा का खून क्यों किया? क्योंकि उसने मुझे जान लेवा हमला किया था सच बोलने तो छोड़ना सच बोल रहा हूँ यानि के तु सच नहीं बोला चाता है चोड़, मैं चोड़ दूआ, चोड़ दूआ बोल बोल बगवान के लिए चोड़ना नहीं मैं बोल बोल मैं सपना की व्जाएदाद का वारिज मन नचाहता था इसलिए मैंने जॉन डिसूजर को सपना को मारने के लिए सुपार ही दी थी लेकिन जब मुझे पता चला के मुकेश अगरवाल के जूटे कतल का इजाम सपना पे लग गया है तो मैं खामाउश हो गया क्योंकि मेरा काम खुद बखुद होने लगा था फिर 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 बता रहो बता रहो अचानक मुझे पता चला कि जॉन डिसूजर इस चर्च के प्रीस्ट पाद्री की बातों में आकर प्रायश्ट करना चाहता था मेरा पूरा बना-बनाय काम बिगड़ने वाला था मैंने जॉन डिसूजर को मार डला मुकेश अगरवाल के कतल में तेरा क्या हाथ है? कोई हाथ नहीं मेरा सच, सच, बोल ने, कोई हाथ नहीं मेरा उस हाथसे के बारे में सिर्फ इतना जानता हूँ कि जब, जब सप्णा और जॉन डिसूजा उस जील में से निकल रहे थे तो उसी, उसी टाइम पे, जील के उस पार मैंने किसी को, जीप को जील में डखिल देवे दिखा था हलो सर मैं करन बोल रहा हूँ सर मैंने मोनीश को रंगे हाथ उपकड़ कर ऐसा सबूत हासिल किया जिससे सपना निर्दोश थाबित हो सकती है वेरी गड़, वेरी गड़, मुझे पूरा भरोसा था करन कि तुम सपना को बचाने का कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लोगे I'm proud of you अच्छा तो कहां से बोल रहा हूँ सर औरलन चर्च के पास से बोल रहा हूँ सर मोनिश को यहीं चर्च में बान के रखा है मैं जील पे जा रहा हूँ आप इसे यहां से अरेस कर रहा लीजिए ठीक मैं पहुंच रहा हूँ पहुँ से था कि मैं यह हुँ 치 मैं लगए लगाओ टेज़ गारा हुआड़ खारा टेक हा गडरा टेजन हुआ कर्णा शारा बना भारा गीता है कुछी मिला, हुग? इन दिज दिपन कोई गासने, बबस रिपदन कोई ताउ करें? कि देखो क्या तो कुछ कागस है, कहां से कुछ कागस है यह कागस मुकेश अगरवाल नहीं रखी होगी, इसमें तो कुछ लिखा है, टौच देना पंदरा अगस्त को जंडा फिराते समय है, मुख्य मंत्री जी की हत्या कन्ने की साज़िश की गई है उस साज़िश में आगे कुछ समझ नहीं आ रहा यह पानी के विज़े से सब पेपर इतना गल गया है कि आगे पड़ा नहीं जाना करें, पंदरा आगस तो परसो ही है ओ माई गाट कैसे भी करके आई जी साथ तो पहुचना बहुत ज़रूरी है चलो, कब तो पुलिसे बचते रहेंगे हम अगा सर सर आप यहां मोनिश अरेस्ट होगे सर मोनिश हमारी हिरासत में और उसके जबानी हमें यह पता चल गया कि सपना बेकसूर है मेरे खाल से, गातिल वही है जिसने जीब जीब धील में पेकी थी सर मैंने जीब में वो जीब धून ली है क्या? यह सर कोई सबूत मिला? सर, कातल का कोई खास सबूत नहीं मिला, लेकिन ये पर्चा मिला है, सर, पर्चे में लिखा है कि 15 अगस्त को जंडा फिराते समय, मुख्य मंत्री जी की हत्या करने की साजिश की गई है, और इस साजिश में आगे सा पानी से धुल चुका है, आप इससे लिबारेटरी बेजबा दीजिए, ताकि जो धुलेवए अक्षर हैं, वो हम जान सकें करन, तुमने एक बहुत बड़ी दुरगटना होने से बचाली, well done my boy, thank you sir, देखो करन, मैं तो जानता हूँ कि तुम दोनों अंदे दोश हो, लेकिन यह साबित करने के लिए मुझे कुछ समय चाहिए, तब तक तुम दोनों को कानून से चुपकर रहना होगा, he's right, yes sir, आ, farmhouse चले, farmhouse? हाँ, पास में है, okay let's go, come, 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 house up, no, you do not worry, man, don't worry, don't worry, don't worry, I hear, देखो, मेरे farmhouse ज्रादा मैफूज जगा इस वक्त तुम दोनों के लिए कोई नही, रात भर यहा रहो, सबा तक सब तक हो जाएगा, thank you sir, जाएट साहब नाएट, जाएट, फिर फिर्माट सार, विर्माट, है तो है याएट, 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 चाल कि हम दोनों का ऐसे वक्त में साहरा दिया है कि हम दोनों जिंदेगी बर उनका ऐसा नहीं भूसकेगी यह राइट, तुम सही कह रहे हो जा मुआ धोलो, यू फिल फ्रेश मैं कुछ खाने का बंदू बस करता हूँ करेल, करेल सबना, सबना, क्या हुआ बातुम कि नसी, खुण जैसा पानी आ रहे तुम यही ठेरों में वाटर टैंक चक करता हूँ करें भी तुम करें करें पार तुम करें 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 झाल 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 तेवित हैं दब कर दो लितμε कर डुख नहांतों जheus बिलतुतना रिमत प्तुठतना थायां तेश्रें स्मय चिह भॉब खॉबन सहितों उन्हें दो वहांग। झाल झाल सपना तुम यहां क्या हो गया तुम्हें? करना क्या हो गया तुम्हें सपना वो यह आदमी जो हमेशन मेरा पीछा करता था वो यहां भी हा गया उसे के सब लुके हम लोग यहा है? पाता नहीं, I don't know No, don't worry, I'm here एक तक्या ओल्ड़िये बटन नट गया तुमाहे क्यो हुआ करे सपना से बिया ओफिसर मुकेश अगरवार का कतल आई जी सूर्य कांट वर्मा ने किया है क्या? यह वही बटन है जो मुझे जीप में मिला था जो इस कोट की बांक आया आई जी के कहने के मताबिक मनीश को हवाला पे होना चाहिए जबकि मैं अभी अभी उसके खून से लटपत कपड़े और जॉन डिसूजा की लाश पानी के टैंक में देखकर आया हूँ माई गाट और वो आदमी वो आदमी भी सूरिय कांट का आदमी है और यह मकान हमारी सुरक्षा क्ले नहीं बलकि हमारी हत्या के लिए चुना गया है सपना येस यू आराइट कर दर के वो यह आदमी स्टाप कुछ समझा नहीं दरसल मैं आप लोगों को मारने के लिए नहीं बचाने के लिए आया हूँ मैं भी एक सीबी आई आफिसर हूँ जी मालकिन ये सही कह रहा है आपका रामू हमरा खास आदमी बन चुका था और आपके घर में क्या क्या हो रहा है इसकी पूरी ख़बर हमें दिया करता था ये रहा मेरा आइडेंटिटी कार्ड इस ओके आफिसर लेकिन आप इस तरह छुपके हमारा पीछा क्यूं कर रहे थे क्योंकि हमरे डिपार्टमेंट को शक था कि मुकेश अगरवाल की हत्या के पीछे कोई बहुत बड़ी साज़िश है इसलिए करन को ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी और करन की जान की हिफाज़त की जिम्मेदारी गुपत रूप से मुझे सौंपी गई थी करन की जान पर कभी भी हमला हो सकता था साथ-साथ आपकी जान को भी बहुत खात्रा था हमने आपके प्रोफेसर को भी अपने साथ मिला लिया था ताकि करन के ट्रीटमेंट की जिम्हदारे उठाने के लिए वो आपको मजबूर कर सकें यह बताए उस कागस में क्या लिखा था उसमें लिखा था के पंदर अगर्स को ठीक साड़े नो बजे फ्लाइग होस्टिंग के समय चीफ मिनिस्टर साथ को खतम कर दिया चाहेगा हम लोग बॉम्बे से करेबन चार घंटा दूर हैं हमें फॉरण निकलना चाहिए लेट्स गो क्या हुआ है उस दर्वाजे में करन्थ है करन्थ है करन्थ है करन्थ है इसका मतलब है कि बाहर निकलने के सब रास्तों में करन्थ है ताकि हम बंगलों से बाहर नहीं निकल पाएं अब क्या करें हमारे पास वक्त बहुत कम है और हमें वहां पहुंचना बहुत ज़रूरी है वह में बंगलों से बाहर लाज़रूरी है करन्थ है कर दो जब कर दो तो जब कर दो, जब कर दो लगा है? कि आदे एक शेकंद में मैं सबकू फोन कर लेता हूं है हलो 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 पिये साब मैं करन मोल रहा हूं जा स्यम से बात करवा दीजिये इस वक्त वो सो रहे हैं अमें उन्हें डिस्ट नहीं कर सकता पिये साब बहुत अर्जंट काम है, प्लीज, आप उठाई उन्हे, मैंने कहा ना मैं उन्हें नहीं उठा सकता, देखे काम बहुत जरूरी है, I'm sorry, hello, oh my god, I'll try सपना, इन्हास पर ले जाना होगा, नहीं officer, तुम हमारी फेक्र मत करो, तुम Chief Minister साहब को बचाओ, हाँ, वो तो ठीक है, लेगे, officer मेरा CM से आपके मिलना भास हो रही है, ओपन देखो, officer, officer करन साथ, मुझे आपको arrest करना पड़े, देखे, मैं आपको गिर्फतार करवानी आयो, लेकिन मुझे CM साथ से मिलना बहुत जरूरी है, प्लीज आप inform कीजिए, मैं मिलना चाहता हूं, please inform, कभा, सुनिल जी, करन सकतार CM साथ से मिलना चाहते है, यहां security होगी, और यहां आप सर, यह गद्दार ही मोकेश अगरवाल का हत्यारा है, और कल इस कमीने आपको भी जान से मारने की साथ से सची है, यह कभी सोच भी नहीं सकता था, कि एक लड़की के प्यार में तुम इतने पागल हो जाओगे, कि एक सिमेदार पुलिस ऑफिसर पर इतना बड़ा इल्जाम सर, मेरा यकीन कीजिए, इसने अपने फार्म हाउस में हमें जान से मारने की कोशिश भी की थी, और फिर यह, कोई सुबूत है तुम्हारे पास, था, सबूत था सर, सीबे ऑफिसर और स्पेशल अपॉइन के कोशल, जो हमें बचाते, इसके आदमियों के हाथों मारा गया, और दूसर था मुनीश, जिसके ब्यान से सपना निर्दो साबित हो सकती थी, लेकिन मुझे लगता है कि इसने उसका भी खून करवा दिया, क्योंकि उसके खून से लटपत कपड़े और जॉन्टी सुदा की लाश, इसके फार्म हाउस के वाटर टंग पे मिली, पूछे के म सपना के बारे में कुछ बताना चाहता है, सर, सपना जी कुछ विदेशी आदमियों के साथ मिलकर, हमारे देश के खिलाफ शड़ी अंतर रच रही थी, ये बात उनके घर के नौकर रामो ने भी सुनी थी, और करण जो है इसने, ये क्या बकवास किया जारे तुम, क्यों त जोटा आओ, चर्च, आज तक मैं कभी चर्च में गए ही नहीं हूँ, और मिस्टर करण, पिछली चार रों से मैं बंबई में हीमु हम ये जूत है, ये जूत भोल रहा है, ये दोनों मेले हूं है, सर, सर, मुझे ये बटन मिला पानी में मूकेश करवाल की जिप में है, औ एक्स्क्यूज मी सा, ऐसा बटन तो मेरे कोट पर भी है, यह देखे सर, इस तरह के बटन तो बाजार में आम मिलते है करन, तुम्हे कुछ और कहना है? पूछी इनसे, जो कागज मुझे मुकेश अगरवाल की जीप में मिला और मैंने इने दिया, वो का है? पूछी, आप चुपका हैं, कहा है वो कागज? सर, वो पेपर में ने लिबारिटरी में टेस्ट के लिए भेजा था, सोच रहा हूँ भी तक आपके पस पहुंचा क्यों नहीं? ये रही उस पेपर की लिबारिटरी रिपोर्ट जिसे आईजी साम ने आप तक पहुंचाने के लिए कहा था सर, अभी आपको पता चल जाएगा कि मुखेश अगरवाल आपको क्या बताना चाहती थे रिपोर्ट पड़ो 15 अगस्त को जंडा फैराते समय, मुख्य मंत्री जी की हत्या करने की साजिश रची गई है इस साजिश में हत्या का मुख्य कारण इतना है कि कुछ बिदेशी ताक्ते इस देश में आतंक फैलाना चाहती है बिदेशी ताक्तों से इस हत्या के लिए 100 करोड रुपे लिए गए है इस हत्या के पीछे सारी साजिश पुलिस डिपार्टमेंट के आदमी की है जीफ मिनिस्टर साहब की हत्या का साउदा विदेशी ताक्तों ने मिस्टर करन सकसेना के साथ किया है नहीं जूट है ये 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 सब जूट बोल रहा है घहरी साज़ेश है मेरे खिलाफ मेरे यकीन किजिए सर ये सब इसकी चाल है ये देखे बाबा मैंने आगुए पिता समन माना है मैं तौ आप से जूटering मूलूगा मैं सच कह रहा हूँ मैं ऐसा नहीं कर सकता बाबा मैं नहीं कर सकता है गरहन आज की दुनिया में पैसे के लिए कुई कुछ भी कर सकता है सर, मेरे लिए क्या ओर्डर्ज है यह आपके डिपार्टमेंट का केस है जो उचित समझे करें गद्धार यह मैं समझे के दूप बच गया फुद मरने की कगार पर खड़ा है और मेरे मरने के सपने देख रहा है ऐसी ही गलती मुक्केश अगरवाल ने भी की थी वो जान गया था कि मैं विदेशी ताकतों के लिए काम करता हूँ और यह राज जब वो सी एम को बताने जा रहा था सूरे कांथ पंदर अगस को मुक्के मंतरी जी के कतल की साजिश बनाने वाले मुक्के सूतरधार तुम यह मैं अच्छी तरह जानता हूँ बेतर यह होगा कि तुम अपने आपको कानून के अवाले कर दो क्योंकि कल यह रिपोर्ट में मंतरी जी को देने वाला हूँ अब तुम बच नहीं सकोगे बच सकता हूँ सेर क्योंकि यह राज सिर्फ आप तक ही है और मैं इसे आपके साथ ही दफन कर हूँ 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 बल अख कर दो हूरत कर दो जो है अचल कर दो है आर कर थो वजी वे उनन वे या को कर दो कर दो कर दो घुट कर दो चारा हूँ पानी के किनारे प्यासा मार कर पानी में डुबो दिया था मैंने उससे और फसा दिया था तेरी मैबुबा सप्णा को औरे तुम लोग मेरे हाद की कट पुठलिया हो कट पुठलिया ृच जंदगी भरन चाता 0 OK आया था साजिश का पता कर ले और खुद ही मेरी साजिश का शिकार हों कर लगया हां अरे खर अब सपना को फचाना, मेरे बचने के लिए बहुत जरूरी था और मैने फचा दिया… वो भी तेरे हाथो अपने आपका बहुत होष्यार सबज रहा था ना मुझ तक पहुझने की कुछ कर रहा था मुझ तक पहुझने की अरे तुझे तो डॉक्याड में ही खत्म कर दिया होता लेकिन तु बच गया और जेल में अपनी महभूबा को भी बचा लिया जिस साज़िश का पता करने के लिए तो इतना परेशान है मैं खुद ही बता देता हूना ये सच है चीफ मिनस्टर की मात के साथ इस मैंने किये कुछ बिगाड सकता है बिगाड ले और सन कल वो जरूर मरेगा मैं फिक्स करूँगा बाब और था गया तेरा बाबा अरे भाई अभी तो यह शुरूआत है शुरूआत इसके बाद मौत का एक ऐसा सिल्सला शुरू करूँगा मैं कि इंदुस्तान में तबाई आ जागी तबाई और मैं मैं दुनिया का सबसे अमीराद भी बंचाऊंगा सबसे अमीर फिर मेरा कोई कुछ नहीं बिगार सकेगा चोड़ दूगा इस देश को मैं अने तू पागल होगे सुर्यकांद वर्मा तू ऐसा नहीं कर सकता याद रखो किसी भी हालत में वह बचना नहीं चाहिए टूंट परी संग प्रिश भी हमा है चरत पाचाई आई पर दो जब देखो गोज़ कर दो दो कर दो मैं अपने इस्टिटूट के वर से आपका हारदिक स्वागत करता हूं जो आपने यहां आकर हम पर क्रिपा की अरे इसमें क्रिपा कैसी आप सब के वीच में आकर मैं बहुत खुश हूँ मैं अब आपसे प्राक्तन करता हूं कि 15 अगस्त के शो आउसर पर आप अपने हातों से जंडा रोहन करें अपने अपने पर करें कर दो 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 को सब क्या आपकी आतिया के लिए उस शुका अच्छनले में पूलु की जगे बंबांद की बाबाब़ बाबाब़ कि ये रस्ती खीच नहीं फट जाएगा मत खीचेगा सरी जूट बोल रहा है कर रात तो ये पलिस को धोका देकर लौक अब से भाग गया था अगर मैं छूट बोलो तकाओ इससे रस्ती खीच के दिखाए चुप करो इससे पहले भी तुम इन पर इस तरह के बेहुदे इल्जाम लगा कर जूटे थाबित हो चुके हो मैं तुम्हारा असली चेरा पैचाच चुका हूँ मुझे अपने सचाई थाबित करेंगा एक आखरी मौका दीजिए प्लीज बाबा प्लीज सूरेकांट इसे इसकी घलत फैमी दूर करने का ये आखरी मौका दे दो सर ये कैसे हो सकता है सर इसका तो अधिकार सिर्फ आप ही को है सूरेकांट तुम्हारी वरदी पर उच्छा ले इस कीचल को धोने के लिए आज तुम्हें अपना ही अधिकार देता हूं आओ जन्डा भेराओ कि अ उपता लुचा अवाबस कि अभी दो हँ उन्य करे दो . अई ह कि दो हुआ Architecture तो पदकिएियस कर दो कर दो कर दो कर दो करन अब और कौन सा जूट बचाए तुम्हारे पास बोलने को बोलो इतने लोगों के सामने तुम्हारे इस आखरी मौके ने मेरा सर पहले से भी ज्यादा नीचे कर दिया जंद पैसों और एक लड़की के लिए देश से घद्दारी और इलजाम एक एक इमांदर पुलिस आफ सुरिकान, यूमेट तो यूर ड्यूटी, राइट सर, अरेस्थिम आज, पंद्रह अगस्त के दिन, मैं तुम सबसे सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं, कि भूल से भी कभी कोई ऐसा काम मत करना, जिससे तुम्हारे शिक्षक का सर, मेरी तरह शर्म से जुग जाए, जिससे प्रेश जाए, जिससे प्रेश जाए, इज़ तुम्हारे के बा-इभ a व जाए, एाए, शोब लाए, ंरक री जाए, जिससे प्रेश जाए, प्रेश लाए, शोड़ जाए, जिससे प्रेश जमगस्ती हरा यह, यह, जिससे गिर पिटखड़ एक अच्धो बुटब में झूज है लोग पया पॉटख झाब टी तो हैना ड का दिल से चुड़ी तिल की कड़ी, हलचल हलचल हर गड़ी, लगता है तुछ हो गया मेरे यार दिल से चुड़ी तिल की कड़ी, हलचल हलचल हर गड़ी, लगता है कुछ हो गया मेरे यार लड़ी लड़ी लड़ी, लड़ी लड़ी, लड़ी लड़ी, लड़ी लड़ी चल चल ऑखे, चार करो, दिल में भी ठाके, प्रार करो, अब नहीं होता मुझ से इंसे जा लड़ी लड़ी